हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि fino payment bank account को फ़ोनपे के साथ कैसे लिंक किया जाता है। इसके अलावा upi के लिए कैसे रजिस्ट्रेशन किया जाता है। अगर आपने फ़ोनपे में यहां पर fino bank account को लिंक कर लिया है तो पेमेंट कैसे किया जाता है, कंप्लीट जो प्रोसेस होता है इसका आज के इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो आइए अपने इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सिंपली अभी मैंने यहाँ पर phonepe app को ओपन कर लिया है, देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट लिंक करना है तो सिंपली यहाँ पर आपको आपका फोटो शो होगा प्रोफाइल वाला, इस पर आप क्लिक कर दीजिएगा। Then उसके बाद से यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको व्यू ऑल पेमेंट मेथड्स पर क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर आपकी बैंक अकाउंट शो हो जाएंगे, तो ऐड न्यू पर क्लिक कर देना है। उसके बाद से जो भी अपने फ़ोनपे में जो आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर होगा शो कर दिया जाएगा एंड यहाँ से आप अपने बैंक के नेम को सर्च कर सकते हैं मैनुअल भी, या फिर आप चाहें तो स्लाइड करके जो भी आपका बैंक का नेम है उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो अभी चलिए हम यहाँ पर fino payment bank को सेलेक्ट कर लिए हैं। उसके बाद से हमारा जो अकाउंट है इसको फेच किया जा रहा है। अब आप देखेंगे कंप्लीट तरीके से फेच कर लिया गया है हमारा account number, branch, account holder name, IFSC code और यहाँ पर upi id बनाने के लिए बताया जा रहा है। हम चाहें तो कोई अपने से भी upi id बना सकते हैं या फिर फ़ोनपे द्वारा यहाँ पर सजेस्ट कर दिया गया है। तो चलिए हम एडिट करके एंड मैनुअली अपने से upi id बना लेते हैं। उसके बाद से आपको प्रोसीड टू ऐड के नाम से ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक कर देना है। तो अभी आप देखेंगे अकाउंट एडेड सक्सेसफुली शो कर दिया गया है। यहाँ से हमारी जो भी अकाउंट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है कंप्लीट दे दी गई है। हमारा upi id जो है क्रिएट हो चुका है और बताया जाता है कि जो हमारा upi pin है पहले से ही बना दिया गया है, जो कि मैंने बना दिया था। तो जो भी आप upi pin बनाते हैं इसी को जो आप इंटर कीजिएगा तो कोई भी पेमेंट सक्सेसफुल हो पाएगा। इसके लिए यहाँ पर आपको एटीएम कार्ड की आवश्यकता पड़ती है। मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। रिसेट पिन पर क्लिक करके यहाँ पर जो भी आपकी डेबिट कार्ड की लास्ट सिक्स डिजिट है उसको फिल कीजिए, वैलिडिटी उसकी फिल करके प्रोसीड पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद ओटीपी आएगा, ओटीपी वेरीफाई कर दीजिएगा। Then उसके बाद से अपना upi pin को बना सकते हैं। हमारा पहले से बना हुआ था इसलिए मैं आपको दोबारा से नहीं बनाऊंगा। उसके बाद से आप डन पर क्लिक करेंगे, आपका जो बैंक अकाउंट है इसमें लिंक हो चुका है। इसमें बहुत सारे बैंक अकाउंट मैंने लिंक किए हुए हैं। यहाँ पर आप देखेंगे fino payment bank का जो हमारा बैंक अकाउंट है इसमें सक्सेसफुल फ़ोनपे में ऐड हो चुका है। उसके बाद से हम किसी के पास भी पेमेंट कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे इन पर मैं चलिए पेमेंट करना चाहता हूँ तो इस पर आप क्लिक करेंगे एंड जो भी आपका अमाउंट है, जैसे कि यहाँ पर मैं टेन रुपीज़ इंटर कर देता हूँ। उसके बाद से आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा fino payment bank का जो अकाउंट है ये आ चुका है। तो इस पर क्लिक करके चलिए हम क्लिक करते हैं, कंटिन्यू करेंगे और उसके बाद से आप पेमेंट कर सकते हैं। सिंपली आप पे पर क्लिक करेंगे, उसके बाद से इनिशिएट हो जाएगा, upi pin इंटर करके एंड अपना पेमेंट कंफर्म कर सकते हैं।
तो सिंपली मैंने आपको बता दिया है कि फ़ोनपे में fino bank account को कैसे लिंक किया जाता है। upi मेरा पहले से बन गया था, इसलिए मैंने वो प्रोसेस आपको नहीं बता पाया, लेकिन कैसे पेमेंट करना होता है अच्छे तरीके से बता दिया है। और यहाँ से आप हिस्ट्री देख सकते हैं, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन अब आपको मिल गई होगी। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया हो, और अगर आपको बैंक बैलेंस चेक करना हो तो चेक बैंक बैलेंस पर क्लिक करके चेक भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में।